आज जिस डिश की रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, ये बच्चों की बहुत ही फेवरेट होती है और ये एक कटोरी चावल के साथ और घर में जो भी इंग्रेडिएंट्स आप लोग को इजीली मिल जाएंगे उन सबसे ये बहुत ही आसानी से बनने वाली रेसिपी है। और ये कभी आपका मन करे ब्रेकफास्ट चेंज करने का कि कुछ डिफरेंट बनाना, तो आप ये बहुत ही आसानी से बना सकती हैं। ये बहुत अच्छा ऑप्शन है और बच्चों को ये आप लंच बॉक्स में भी दे सकती हैं, तो ये आपको एक लंच बॉक्स का भी एक अच्छा ऑप्शन है। तो आप लोग ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इजीली बनता है और बहुत ही मज़ेदार बन के ये तैयार होता है। बिल्कुल लाइट वेट रहता है और स्पॉन्जी सा हल्का सा नाश्ता है। तो आप लोग के मेरे साथ सीखिए। Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त आशु। आप लोग सब कैसे हैं फ्रेंड्स? उम्मीद है आप लोग सब अच्छे होंगे, मज़े में होंगे और आप लोग मेरी रेसिपीज़ भी ट्राई कर रहे होंगे। तो चलिए देखते हैं ये रेसिपी कैसे बनती है। तो यहाँ पे मैंने लिया है चावल एक कप और मैंने ये छोटे दाने वाले बासमती राइस लिए हैं। तो अगर आपके पास जो भी तरह के चावल हैं, बासमती में लंबे दाने वाले या किसी भी तरह के जो चावल आप यूज़ करते घर में, ऐसा कोई ये नहीं है कि सिर्फ इसी तरह के चावल लगेंगे। तो आपके पास जो भी तरह के चावल हैं उसे अच्छी तरह से वॉश करके इसे सोक कर देना है। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे ओवरनाइट सोक कीजिए, नहीं तो कम से कम एक घंटे के लिए इसे ज़रूर सोक करके रख दीजिए। उसके बाद इसमें से पानी छान लेना है और उसके बाद मैंने इसमें ग्राइंडर में डाल लिया है सारे चावल को और दही इसमें मैंने लिया है हाफ कप। तो ग्राइंडर में ही हमें <clears throat> सारी चीज़ें डालती नहीं है। दो हरी मिर्च ली है मैंने और नमक अपने जायका के हिसाब से लिया है और एक चम्मच मैंने अदरक का पेस्ट लिया। अगर अदरक का पेस्ट नहीं है तो आप एक इंच अदरक भी इसमें साबुत लेके डाल सकती हैं और एकदम बारीक इसे आप पीस लीजिए। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसे ग्राइंड कर लिया है और उसके बाद मैंने वन बाई फोर्थ कप सूजी ऐड किया है। और सूजी जब इसमें डालेंगे तो इसे थोड़ा देर के लिए हमें रेस्ट करने के लिए छोड़ देना है ताकि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए। तो ये देखिए मैंने सूजी अच्छी तरह से मिला के इसे अलग से रख दिया है। अब मैं इस इसके लिए चटनी बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने मूंगफली दाना लिया है हाफ कप और इसे अच्छी तरह से ड्राई रोस्ट करना है ताकि इसमें सौंधापन आ जाए। उसके बाद इसके छिलके हटा लेना है फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैं यहाँ पे बिल्कुल लो फ्लेम पे ड्राई रोस्ट कर रही हूँ। ये हो चुका है, उसे फिर मैं अलग से बर्तन में निकाल लिया मैंने। और यहाँ पे मैंने चना डाल लिया है वन बाई फोर्थ कप और उसे भी हमें ड्राई रोस्ट करना है बिल्कुल लो फ्लेम पे। ये देखिए हमें इसे जलाना नहीं है और इसे रोस्ट करने का यही मतलब है कि इसे सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है। तो ये देखिए दोनों चीज़ इसमें मैंने छोटे से ग्राइंडर का जार लिया है और दोनों चीज़ों को मैंने उसमें डाल लिया है।
मैं ऐड कर रही हूँ नारियल का पाउडर। मेरे पास कच्चे नारियल नहीं थे, अगर आपके पास है तो आप कच्चे नारियल ले लीजिए। दो हरी मिर्ची मैंने डाली है और थोड़ी सी मैंने धनिया की पत्तियाँ ली हैं और इसमें जाएंगे नमक। तो इन सबको भी ग्राइंड कर लेना फ्रेंड्स और एक अच्छी सी चटनी बनाना है। तो ये देखिए चटनी पीस के रेडी हो चुकी है और अब इसमें हम छौंका लगाएंगे चटनी में। तो उसके लिए देखिए मैंने तड़का के लिए तेल गर्म कर लिया है और उसके बाद मैंने एक चम्मच सरसों, पीला सरसों ऐड किया। सफ़ेद मैंने यहाँ उड़द दाल एक चम्मच ली है, दो लाल मिर्चें ली है मैंने सूखी और थोड़ी सी करी के पत्ते लिए हैं। और इन सब जैसे ही ये चटक जाए तो हमें इसमें चटनी में इन सबको ऐड कर लेना है। ये लग गया तड़का चटनी में और बहुत ही मज़ेदार शानदार सी चटनी बन करके रेडी हो गई है। तो ये चटनी ही उसका जो आप बनाएंगे ब्रेकफास्ट उसका टेस्ट इन्हांस करेगी। तो ये मस्ट है, आप ज़रूर चटनी को ट्राई कीजिएगा। तो ये दस मिनट हो चुके थे, यहाँ पे अच्छी तरह से फूल चुका है सूजी। तो इसकी कंसिस्टेंसी यही रहेगी फ्रेंड्स। तो यहाँ पे भी मैं हमें इसे छौंका लगाना है। तो थोड़ा सा तेल लिया है मैंने, सरसों डाला है, करी की पत्तियाँ डाली हैं और ये देखिए यहाँ पे इसे हम छौंक देंगे। तो बनाने के बाद नहीं, मैं इसे पहले ही छौंक रही हूँ, बनाने से कुक करने से पहले ही। तो ये देखिए, और अब मैं जिस बर्तन में इसे कुक करूँगी उसमें मैंने इसमें ग्रीसिंग कर ली है। थोड़ी सी ऑयल लेकर के मैंने चारों तरफ इसे स्प्रेड कर लिया है। इधर चौका लगा हुआ ये रेडी है बैटर और इसमें एक सैशे मैंने इनो ऐड कर लिया है। जैसे ही इनो ऐड करेंगे ये देखिए ये रिएक्शन शुरू हो जाएगा, क्योंकि इसमें दही ऑलरेडी है डली हुई बैटर में। तो ये देखिए ये हल्के हल्के सी जाली बनना शुरू हो जाएगी। तो आपका बैटर बिल्कुल रेडी है और आप अब ज़्यादा टाइम नहीं लगाएंगे। जैसे ही इनो ऐड करेंगे फ़ौरन हमें इसे दूसरे बर्तन में जिसे हमें ग्रीस किया है उसमें डाल लेना है, ट्रांसफ़र कर लेना है। और एक मैंने बड़ी सी कढ़ाई ली है, उसमें पानी बॉइलिंग पॉइंट पे जब आ जाए, आने के बाद मैंने एक स्टैंड रखा है, उसके बाद जो बर्तन में मैंने बैटर डाला था उसे रख दिया है। तो पाँच मिनट हमें हाई फ्लेम पे इसे कुक करना है। पाँच मिनट के बाद इसे लो फ्लेम पे हमें कुछ बारह से पंद्रह मिनट के लिए कुक करना है। आप बीच में एक बार चेक कर लीजिए नाइफ डाल करके कि आपका ये बैटर बिल्कुल कुक हो चुका है या नहीं। तो ये देखिए कुछ पंद्रह मिनट के बाद ये अच्छी तरह से कुक हो चुका है। तो यहाँ पे मैंने नाइफ डाल करके चेक किया है और नाइफ मेरी बिल्कुल क्लीन वापस आई है। इसका मतलब कि मैं ये कंप्लीट कुक हो चुका है। तो साइड से मैं इसे स्लिट कर रही हूँ बर्तन से ताकि ये इजीली निकल जाए। और जब बर्तन ठंडे हो जाएंगे तभी आपको ये काम करना है। तो थोड़ा सा दस पंद्रह मिनट के लिए आप इसे रेस्ट करने दें, उसके बाद ही आप इसे निकालने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि बर्तन बहुत ज़्यादा गर्म है और ऐसे आपके हाथ में जलने का डर है। तो दस मिनट के बाद या फिर आप फ़ैन के नीचे रख दीजिए, ये जल्दी ठंडे हो जाएंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा सा ये निकल गया है, बहुत ही सॉफ्ट बना है, बहुत ही लाइट वेट है। तो आप इसे अपना मन चाहे किसी भी शेप में काट सकते हैं। तो मैंने बस ऐसे सिंपल से ये इसे शेप दिया है। ये देखिए मैंने दोबारा इसे कट लगाया और उसके बाद मैं इसे एक कोन का शेप दे रही हूँ, बीच से फिर से कट करके। और इसी तरह से बाकी जगहों पर भी हमें कट लगा लेना है, तो बहुत अच्छा सा शेप आ जाता है फ्रेंड्स। तो ये देखिए सारी जगह मैंने कट लगा दिया है और बिल्कुल ही कम टाइम में बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ आपका ये नाश्ता बन करके तैयार है। ये बहुत ही हल्के फुल्के से देखिए कितना ही लाइट वेट है फ्रेंड्स और स्पॉन्जी है। आपको मैं ये दिखा रही हूँ, बहुत ही आराम से ये निकल भी गया और बहुत स्पॉन्जी है। मुंह में जाते ही आपको एकदम पता चलेगा ये कितना ही इसका स्पॉन्जीनेस आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने प्लेटिंग कर ली है। उसके बाद थोड़ी सी धनिया की पत्तियों से मैं इसे गार्निश कर रही हूँ। एक छोटे से प्लेट में मैंने चटनी निकाल ली है और इसे चटनी के साथ लगा के खाइए। तो आप लोगों का सुबह का नाश्ता जब आप ऐसा करेंगे तो आपका पूरा दिन ही अच्छा जाने वाला है। तो आप लोग ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। ये बिल्कुल ही डिफरेंट रेसिपी है, ये ना ही इडली की तरह लगेगी और ना ही ढोकला की तरह लगेगी। ये बहुत ही सिंपल सी है, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी मैंने बनाई है और मेरे घर में सबको ये रेसिपी बहुत पसंद आती है, ख़ास करके बच्चों को। और आप इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या फिर आप ब्रेकफास्ट में भी इसे बना सकते हैं। और चटनी बना करके आप इसे कुछ दिन के लिए, एक से दो दिन के लिए आप स्टोर भी कर सकते हैं, क्योंकि ये चटनी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरी वीडियोस को लाइक एंड शेयर कर दीजिए अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स में, और कमेंट क्या कीजिए फ्रेंड्स। आज का किचन टिप्स है, जब भी आप चावल कुक कर रहे हो और उसमें पीलापन आ जा रहा है या वो चिपचिपे से हो जा रहे हैं तो उसका एक छोटा सा इलाज मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। चावल कुक होते वक्त आप उसमें डालिए कुछ तीन चार बूंद नींबू की, और उसके बाद देखिए कैसे आपके चावल खिले खिले से बनेंगे और सफ़ेद सफ़ेद से दाने बनेंगे। Thanks for watching my video.